हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर के मल्लिक, आपका दोस्त from the creator Baleshwar Odisha. मैं आज आपके लिए एक छोटा सा वीडियो लेकर आया हूं। इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एक फ़ोटो को हम Passport साइज़ में कैसे कन्वर्ट करेंगे, Passport साइज़ क्या है, Passport साइज़ का हम कैसे क्रॉपिंग करेंगे और कैसे इसका Action key generate करेंगे। ये सारी बात हम इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। मैं जैसे अगला वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप ये वीडियो देख पाएंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहले हम photoshop 7.0 ओपन करते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। स्क्रीन के ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे फाइल ओपन करने के लिए। हमारा ये जो फोटो जहाँ पे है लोकेशन जानने के लिए हम इसका डबल क्लिक करेंगे। देखिए ये अभी डेस्कटॉप में खुला है, डेस्कटॉप में एक मेरा एक फ़ोटो है, तो इसका हम सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद ओपन। देखिए ये हमारा फ़ोटो आ गया है। हम पहले देख लेते हैं ये साइज़ क्या है, इस फ़ोटो जो है अभी इसी फ़ोटो का साइज़ क्या है हम देख लेते हैं। तो इसका शॉर्टकट की है, देखिए अगर इमेज, इमेज साइज देखिए अभी क्या है 3.5 सी एम, हाइट है इसका 4.5 सी एम, 300 रिजोल्यूशन है और पिक्सल पर इंच है इसका रिजोल्यूशन यूनिट। तो देखिए ये जो फोटो है हमारा Photoshop Passport साइज़ का मेजरमेंट में है। अगर ये मेजरमेंट में नहीं होता, Passport साइज़ में नहीं होता, तो हम क्या करते ना, हम जाते ये जो क्रॉपिंग का की है इसका हम क्लिक करते, ये विड्थ में लिखते 3.5 सी एम, इसके बाद टैब 4.5 सी एम, इसके बाद रिजोल्यूशन है 300 और ये है पिक्सल पर इंच, ये सही है। तो इसका हम पहले क्रॉपिंग करते हैं। क्रॉप करने से देखिए क्रॉप कर दिया, ड्रैग कर दिया, इसके बाद एंटर। अभी हो गया हमारा Passport साइज का फोटो रेडी हो गया है। इसका हम क्या करेंगे ना, हम प्रिंट आउट करेंगे सिक्स फोर साइज में। इसका सेट करने के बाद हम इसको प्रिंट आउट करेंगे। तो हम, हम एक न्यू फाइल जनरेट करेंगे, एक न्यू फाइल न्यू। देखिए अभी ये four into six, four six का साइज है। इसका हम विड्थ करते हैं सिक्स इंचेस और हाइट कर देते हैं फोर इंचेस। इसके नेम कर देंगे Passport एट पीस।
Passport 8 पीस, ओके। देखिए ये जो हमारा फाइल अभी 4 6 फाइल अभी रेडी हो गया है। इसका हम कंट्रोल ए करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे, कॉपी करेंगे और इसके यहाँ पेस्ट करेंगे। देखिए अभी हमारा ये जो फोटो है अभी हमारा रेडी हो गया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, लेयर में, लेयर फाइल में इसको स्ट्रोक दे देंगे। अभी तो है स्ट्रोक, लेकिन हम अगर स्ट्रोक देना हो तो ऐसे हम इसको स्ट्रोक दे देंगे। इसके बाद देखिए हम इसको ड्रैग करेंगे, अल्टर कंट्रोल और शिफ्ट। इसके बाद एक, इसका तीन की को दबा के रखना पड़ेगा, फिर एक, फिर एक। इसके बाद शिफ्ट की क्लिक करना पड़ेगा, दबा के रखना पड़ेगा। इसके बाद क्लिक करते जाइए। देखिए ये जो चारों फोटो है ये अभी सिलेक्ट हो गया है। इसके बाद हम यहाँ सेंटर हॉरिजॉन्टल हम क्लिक करेंगे तो देखिए ये अलाइनमेंट हो गया है। इसके बाद हम कंट्रोल ई करेंगे। कंट्रोल ई का मतलब है मर्ज हो गया है। ये जो चारों फोटो है ये मर्ज हो गया है। इसके बाद वही अल्टर कंट्रोल शिफ्ट दबाने के बाद हम यहाँ क्लिक करने के बाद इसको ड्रैग करेंगे। देखिए अभी हमारा ये जो फोटो है अभी रेडी हो गया है, सेट हो गया है। Passport साइज 8 पीस सेट हो गया है। इसको हम सेव करेंगे। सेव करने के लिए फाइल सेव एज, इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट एस। देखिए Passport 8 पीस, इसका हम चेंज करेंगे जेपीजी में, इसके बाद सेव। ओके, देखिए अभी जो ये है हमारा जो 8 पीस Passport साइज का 8 पीस अभी सेट हो गया है। इसको हम अभी Action key generate करेंगे। Action key generate करने के बाद क्या होगा ना, एक ये जो एक फ़ोटो है, एक Passport साइज का फ़ोटो है, इसका हम एक की दबाएंगे। एक की दबाने से ये पूरा ये जो फोटो है 8 पीस सेट हो जाएगा, सिर्फ एक की। कैसे होता है इसका Action key कैसे जनरेट करते हैं हम आज आपको बताएंगे। तो इसको हम डिलीट करते हैं, नो करते हैं, इसी फ़ोटो को रहने देते हैं क्योंकि इसी फ़ोटो का हम सेट करना है, Action key generate करना है। तो विंडो में जाएंगे, विंडो में जाने के बाद एक्शन, सॉरी था अभी विंडो एक्शन। देखिए अभी एक्शन आ गया है। एक्शन तो पहले हम ये जो डबल एरो राइट एरो जो है राइट साइड में, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद न्यू सेट करेंगे। न्यू सेट करने के बाद यहाँ एक नाम रीनेम करना पड़ेगा। मान लीजिए मैं पी पी एट, इसको पी पी एट, इसके बाद ओके, इसके बाद फिर वहाँ जाना पड़ेगा। इसके बाद new action, new action P P eight है। ये जो फंक्शन की कौन सा की दबाने से हमें ये जो Action key generate हो जाएगा, एक फोटो का आठ पीस हो जाएगा। हम यहाँ ये जो सारे ऑप्शन है हम एफ टू सिलेक्ट करते हैं, एफ टू। ये कलर वाइट रहने दीजिए, नॉन है ठीक है, एक्शन वन ठीक है। इसके बाद रिकॉर्ड, देखिए यहाँ रिकॉर्डिंग हो रहा है, रेड कलर जो सिंबल दिखा रहा है ये रिकॉर्डिंग हो रहा है। और इसको हम ये जो स्क्वायर है इसको अगर हम दबाएंगे, क्लिक करेंगे तो ये स्टॉप हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, कंट्रोल एन या फाइल न्यू या कंट्रोल एन, देखिए यहाँ कंट्रोल एन, तो हम कंट्रोल एन में जाएंगे। इसके बाद कस्टम में जाने के बाद फोर सिक्स, इसके बाद थ्री हंड्रेड ठीक है, आर जी बी ठीक है, ओके। देखिए ये जो फाइल है अभी ये वर्टिकल है, इसका हम हॉरिजॉन्टल करेंगे, रोटेट करेंगे, इमेज रोटेट कैनवास 90 सी डब्ल्यू। देखिए ये जो हमारा फाइल है अभी सिक्स फोर साइज का फाइल हो गया है। इसके बाद वहाँ जाएंगे, control A all select, control C copy, इसके बाद यहाँ आकर कंट्रोल we paste हो गया है। देखिए पेस्ट हो गया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद स्ट्रोक, स्ट्रोक में जाने हमेशा स्ट्रोक ब्लैक कलर देने से Passport साइज का अच्छा है, नहीं तो दूसरा कलर भी आप दे सकते हैं, लेकिन ब्लैक कलर ठीक है। इसके बाद ओके, वहाँ पर टू थ्री जो भी रखना है ठीक है। इसके बाद ओके, देखिए हमारा ये जो फाइल है अभी स्ट्रोक हो गया है। इसके बाद कंट्रोल शिफ्ट अल्टर, इसके दबाने के बाद इसको हम ड्रैग करेंगे, वन टू थ्री, ड्रैग हो गया, चार हो गया। इसका हम अलाइनमेंट करेंगे, शिफ्ट की दबाने के बाद इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, थ्री फोर क्लिक हो गया। वहाँ जाने के बाद हॉरिजॉन्टल सेंटर में क्लिक करना पड़ेगा। देखिए डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजॉन्टल सेंटर्स, इसके ऊपर ये, ये जो की है इसको दबाने से ये जो इसका मिडिल का गैप है ये सेम हो गया है। इसके बाद सेम कंट्रोल ही करेंगे, इसको मर्ज करें, ये जो चार फोटो है इसको मर्ज करेंगे। इसके बाद अल्टर शिफ्ट कंट्रोल इसको ड्रा करेंगे। देखिए अभी हमारा फाइल रेडी हो गया है। इसके बाद सेव करेंगे, control shift S save as करेंगे। मान लीजिए P P eight pieces rename कर देंगे। इसके बाद ये जो पी एच डी है इसका हम जेपीजी करेंगे। इसके बाद सेव करेंगे, इसके बाद ओके करेंगे। देखिए अभी हमारा फाइल है रेडी हो गया है। इसका क्रॉस सॉरी इसका रेडी हो गया है। इसके बाद हम इसको यहाँ स्टॉप कर देते हैं। जो रिकॉर्डिंग हो रहा था हमारा एक्शन की जो रिकॉर्डिंग हो रहा था अभी हमको स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद हमारा ये सेव हो गया। यहाँ देखिए सेव सेव हो गया है, हमारा जो एक्शन है ये सेव हो गया है। इसके बाद हम इसको डिलीट करते हैं, नो। देखिए अभी हमारे पास ये फाइल है, एक की भी दबाएंगे, हम वहाँ चूज़ किए थे F2। अगर हम F2 की क्लिक करेंगे तो ये सेट हो जाएगा, पूरा का पूरा आठ पीस वन क्लिक में हो जाएगा। देखिए हम अभी दबाते हैं, क्लिक करते हैं F2, देखिए हो गया है। देखिए F2 होने से हमारा ये रेडी हो गया है। तो ये था आज का वीडियो। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा और शेयर कर दीजिएगा, और हो सके तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना। जय जगन्नाथ, जय हिंद।